Diwali. Diwali जो है वो हमारे भारत देश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है और सभी तरह के लोग, सभी धर्मों के लोग इसको बड़ी हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं और विश्व की सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश और एक जो समुदाय है वो इस देश को, वो इस त्यौहार को पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाता है। पाँच दिन का ये त्यौहार होता है और इस पाँच दिन के त्यौहार में लोग अलग-अलग तरीके से दीप जलाकर, पूजा पाठ करके, मिठाई खिला के या एक दूसरे के गले लगकर इस त्यौहार को मनाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि दिवाली आखिरकार है क्या? दिवाली क्यों मनाई जाती है ये अलग सवाल है, लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि दिवाली क्या है? और इस सवाल पर प्रकाश डालने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है पंडित दिनेश शर्मा जी, जिनसे आज हम जानेंगे कि पंडित जी दिवाली क्या है, इसके बारे में कुछ बताइए हमारे दर्शकों।
दीपावली पूरे भारतवर्ष का बल्कि पूरे विश्व का सबसे बड़ा त्योहार है।
जी।
यह पूरे विश्व में चाहे से किसी भी प्रकार से मनाया जाता हो, लेकिन भारतीय जनता के मन में यह दीपावली पर्व एक ऐसा पर्व है जो कि नाम सुनते ही हर्ष और उल्लास से मनुष्य को भर देता है।
जी।
वर्षा ऋतु के बाद में शरद ऋतु के आगमन पर कार्तिक कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को दीपावली पर्व मनाया जाता है। और यह पर्व आज से ही नहीं, सैकड़ों साल से नहीं, सहस्रों साल से नहीं, बल्कि लाखों करोड़ों साल से मनाया जाने वाला एक पर्व है, जो कि आज भी उसी तरीके से मनाया जा रहा है जो कि आज के कितने ही लाखों वर्ष पूर्व मनाया जाता था। वेदों में तो इसका उल्लेख किसी न किसी प्रकार से गुप्त है, लेकिन पुराणों में, स्मृति ग्रंथों में, धर्मशास्त्रों में दीपावली का बहुत ही रोचक वर्णन और उसके नाम है। स्मृति ग्रंथों में और धर्म पुराणों में दीपावली को सुखरात्रि, यक्षरात्रि या सुख सुप्तिका इत्यादि नामों से जाना गया है। इसमें यक्षरात्रि का मतलब है इस दिन भगवान कुबेर का पूजन होने का विधान है। और शास्त्र कहता है कार्तिक अमावस्या को जो व्यक्ति भगवती लक्ष्मी का पूजन करता है वह सभी सुखों को प्राप्त करता है, क्योंकि भगवान जो कुबेर हैं, जो यक्षराज हैं, ये सभी देवताओं के कोषाध्यक्ष हैं और यह लक्ष्मी जी के मंत्री हैं।
जी।
तो हमारे यहाँ पुराणों में वर्णन मिलता है कि इस दिन प्राचीन समय में यक्षों का पूजन होता था और इसी कारण आज भी हम कुबेर जी का पूजन भी इसमें करते हैं, क्योंकि कुबेर भगवान यक्षों के अधिपति हैं, यक्ष नगरी के स्वामी हैं, इसीलिए इसको यक्ष रात्रि भी कहा जाता है। चार प्रकार की रात्रियों में से दीपावली का नाम सुख रात्रि है, क्योंकि इस दिन भगवती लक्ष्मी पूरे विश्व पर भ्रमण करके उन्हें सुख प्रदान करती है। जिन जिन घरों में सफाई, दीपावली, जलते हुए दीप, रोशनी, लोग जागरण करते हुए स्वच्छता आदि मिलती है, उन सभी घरों में लक्ष्मी की कृपा होती है। शास्त्र कहता है जो लोग स्वच्छ नहीं रहते हैं, अपने घरों को स्वच्छ नहीं रखते हैं, उन लोगों पर लक्ष्मी की कृपा नहीं होती है। इसीलिए लक्ष्मी पुराणों में भी प्राप्त होती है, वात्स्यायन के समय भी प्राप्त होती है, भास के समय भी प्राप्त होती है और स्मृति ग्रंथों में भी प्राप्त होती है। यह दीपावली हमारे इतनी प्राचीन है कि हमारे एक यहाँ पर लक्ष्मी जी का सूक्त है श्री सूक्त, उसके अंदर भी लक्ष्मी जी के पूरे शरीर का और पूरे महात्म्य का वर्णन है, किस प्रकार हमें करना चाहिए। आपने सुना होगा कि हम दीपावली पर रोशनी करते हैं, तो रोशनी शब्द कहाँ से आया, तो कौन करेगा रोशनी, कैसे करें रोशनी? तो ये संस्कृत के एक शब्द रोचना से निकल गया। रोचना का मतलब होता है प्रकाश। उस रोचना को ईरानी भाषा तक पहुंचते पहुंचते चैको श होने से रोशनी बन गया, इसलिए यह रोशनी शब्द बन गया। लक्ष्मी जी का तो शास्त्र में एक नाम ही है रोचनावती, इसलिए लक्ष्मी जी प्रकाश की देवी हैं और भारत में तो जो भा है वह प्रकाश का ही वाचक है, इसलिए हम सब प्रकाश के पुत्र हैं, प्रकाश के उपासक हैं हम सभी लोग। इसीलिए दीपावली हमारे कण कण में और हमारे एक एक रक्त के बूंद में बसा हुआ ऐसा त्योहार है जो हम सतयुग से मनाते आ रहे हैं और लंबे समय से मनाते आ रहे हैं। इसलिए दीपावली पर्व हम सभी का एक श्रेष्ठ पर्व है, हमारी पहचान है और पूरे भारत की एक प्रतिष्ठा का पर्व है। इसलिए दीपावली का इतिहास बहुत लंबा है, इसलिए हम सभी को प्रेम पूर्वक भगवती धन की लक्ष्मी को मनाने के लिए, हमारे घर में सुख समृद्धि बढ़े, इसको मनाने के लिए स्वच्छता के पूर्वक भगवती लक्ष्मी का पूजन करना चाहिए।
और आप देख रहे हैं TheNagariMedia, मैं हूं आपके साथ अभिजीत शर्मा। बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी।
नमस्कार।